नमस्कार, मैं हूं आशुतोष और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com के खास कार्यक्रम ashutosh ki baat में आपका स्वागत है। आज बातचीत करेंगे वैक्सीन और जो वैक्सीन आया है उस पर जिस तरीके से विवाद खड़ा हुआ है, लेकिन उसके पहले छोटी सी अपील। सत्य हिंदी डॉट कॉम एक कोशिश कर रहा है ईमानदार पत्रकारिता को आपके सामने रखने की, ईमानदारी से अपनी बातों को लोगों के सामने लाने की। एक ऐसे समय में जबकि पत्रकारिता बहुत मुश्किल काम हो गया है और इसको नाना प्रकार के आरोपों से गुजरना पड़ रहा है। आपको मालूम है कि पत्रकारिता करना आसान नहीं है। इसके लिए पैसे की जरूरत होती है, आर्थिक मदद की जरूरत होती है। सत्य हिंदी डॉट कॉम से अगर आप उम्मीद करते हैं कि वो ईमानदारी से पत्रकारिता करे तो इसके लिए आपको हमें हमारी मदद करनी होगी। हमें आर्थिक आर्थिक मदद करें, हमारी आर्थिक सहायता करें। और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप सत्य हिंदी के सदस्य बने, हमें आर्थिक भुगतान करें, आर्थिक मदद करें, हमारी बहुत बड़ी मदद होगी। साथ ही साथ अब सत्य हिंदी का मोबाइल ऐप भी आ गया है। अगर आपके पास एंड्रॉयड फोन है तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और सत्य हिंदी आपके फोन में होगा और आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अब आज के विषय पर बातचीत करते हैं। ऐसा लगता है जैसे इस देश के अंदर पिछले कुछ दिनों से कोई भी काम आसानी से नहीं होता। जो भी होता है या तो जल्दबाजी में किया जाता है, या वाहवाही लूटने के लिए किया जाता है, या फिर क्रेडिट लेने की एक होड़ सी लग जाती है। कोविड एक ऐसी महामारी है जिससे पूरी दुनिया पिछले एक साल से परेशान है, लाखों लोगों की मौत हो चुकी है। ऐसे में सबको इस बात का इंतजार था कि जल्द से जल्द वैक्सीन आए। सबसे पहली वैक्सीन वो ब्रिटेन में आई और उसके बाद दुनिया के कई और देशों ने भी यह दावा किया। चीन ने दावा किया, रूस ने दावा किया, अमेरिका की तरफ से भी दावे आ रहे हैं। कई कंपनियां हैं जैसे फाइजर, मोडर्ना, गमलाया, इन लोगों ने वैक्सीन खोजने का दावा किया है। भारत में भी कई कंपनियां इसमें लगी हुई थी और अब दो कंपनियों की वैक्सीन को जो है, इस वैक्सीन को पब्लिक के बीच में लाने के, लोगों को लगाने के लिए वो अप्रूवल मिल गई है। एक है ऑस्ट्राजेनेका, जो ऑक्सफोर्ड की मदद से वैक्सीन बनाई गई, जिसका नाम है कोविशील्ड। इस वैक्सीन को भारत के drug controller general of India की तरफ से अप्रूवल मिल गई है।
इस वैक्सीन पर उतना ज्यादा हंगामा नहीं है कि क्यों इसको अप्रूवल दी गई, किस लिए अप्रूवल दिया गया, क्योंकि लंदन में इसको पहले से ही अप्रूवल मिल चुका था, इसलिए ज्यादा विवाद इस पर नहीं है। असली विवाद जो है वो भारत बायोटिका नाम की जो कंपनी है उसका जो वैक्सीन है कोवैक्सीन, उसको लेकर विवाद पैदा हो गया है और कई बेहद गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं। यहां तक आरोप लगाया जा रहा है कि दरअसल इसको, इस वैक्सीन को अप्रूवल बेहद जल्दबाजी में दिया गया है, वाहवाही लूटने के लिए किया गया है और इसके पीछे गहरी राजनीति की साजिश की बू आ रही है। कई राजनीतिक दलों ने तो यह भी कहा है कि वो इस वैक्सीन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब कौन है वो जो राजनीतिक क्रेडिट लेना चाहता है, कौन है जो इस वैक्सीन के खोज की वाहवाही लूटना चाहता है, कौन है वो अपनी पीठ थपथपाना चाहता है, मैं इस विवाद में नहीं पड़ना चाहता। मेरा तो बहुत सीधा सा सवाल यह है कि अगर कोई वैक्सीन जो पब्लिक में आएगी, जिससे लोगों का इलाज होगा और जो महामारी को रोकने में मदद करेगी, ऐसी वैक्सीन के लिए जो माहौल होना चाहिए, उसकी जो क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए वो 100% होनी चाहिए, उस पर किसी तरीके की का, का विवाद नहीं होना चाहिए। लेकिन भारत बायोटिका की वैक्सीन कोवैक्सीन को लेके जबरदस्त विवाद पैदा हो गया है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये जो विवाद है इसका कारण क्या है, कौन-कौन से वैज्ञानिक हैं जो इस वैक्सीन की, की क्रेडिबिलिटी पर सवाल खड़े कर रहे हैं, और ये बहुत बड़े-बड़े वैज्ञानिक हैं। लेकिन उनका नाम बताऊं, वो क्या कह रहे हैं इस बारे में बताऊं, उसके पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे देना चाहता हूं। जानकारी क्या है कि जब कोई दवा बनती है, जब किसी दवा बनती है तो वो दवा लोगों को देने के लिए, लोगों के पब्लिक कंजम्पशन में आने के पहले उस पर एक विशेष तरीके का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले दवा की जब खोज होती है तो वो जानवरों पर या दूसरे लोगों पर उसका प्रयोग किया जाता है। उसके जो लक्षण, जो परीक्षण सामने आते हैं उसका अध्ययन होता है। और जब ये संतुष्टि हो जाती है कि जानवरों पर जो परीक्षण है वो काफी हद तक सही बैठ रहा है, तब इंसानों पर उसका परीक्षण किया जाता है। और ऐसा तीन चरण में होता है। जो पहला चरण होता है उसमें 50 से लेकर 100 लोगों के बीच में उस दवा को दिया जाता है या उस वैक्सीन को दिया जाता है, सिर्फ ये देखने के लिए कि ये जो दवा या वैक्सीन है ये इंसान का शरीर उसको स्वीकार कर रहा है या स्वीकार नहीं कर रहा है। अगर वो स्वीकार कर लेता है तो फिर फेज 2 आता है, क्लिनिकल ट्रायल का फेज 2 आता है। फेज 2 में करीब 1000 लोगों के को वो दवा दी जाती है, वो वैक्सीन दिया जाता है। और फिर यह अध्ययन किया जाता है कि इस दवा का उस व्यक्ति के शरीर पर कहीं कोई गलत असर तो नहीं पड़ रहा है, जिस मर्ज के लिए वो वैक्सीन या दवा दी गई है उस पर कितना असरकारक होता है। और जब उस पर 100% संतुष्टि हो जाती है उसके डेटा कलेक्शन के बाद, तो फिर क्लिनिकल ट्रायल थर्ड स्टेज में जाता है और थर्ड स्टेज में करीब 20 से लेकर 30-40 हजार लोगों पर उस दवा का परीक्षण किया जाता है, वैक्सीन का परीक्षण किया जाता है। और फिर ये जब थर्ड लेवल का जो ट्रायल होता है उससे जब संतुष्टि होती है तब यह माना जाता है कि अब यह दवा इंसानों को बड़े पैमाने पर देने के लिए अब पूरी तरीके से तैयार है। तो थर्ड लेवल का ट्रायल होने के बाद ही ज्यादातर दवाओं को या वैक्सीन को जनता के बीच में, लोगों के बीच में लाया जाता है और लोगों को उसका इस्तेमाल की इजाजत दी जाती है, डॉक्टर उसके इस्तेमाल की इजाजत देते हैं। कभी-कभी जब बहुत इमरजेंसी होती है तो सेकंड स्टेज का जो ट्रायल होता है उसके आधार पर जो डेटा इकट्ठा होता है, अगर साइंटिस्ट संतुष्ट हो जाते हैं कि नहीं ये अपने आप में सफिशिएंट है और थर्ड फेज के ट्रायल की जरूरत नहीं है तो दे दिया जाता है। लेकिन ऐसा बहुत रेयर होता है, अक्सर ऐसा नहीं होता है। तो जो, जो भारत बायोटेक का वैक्सीन है कोवैक्सीन, इसको लेके सबसे बड़ा विवाद यह है कि जो थर्ड फेज का जो क्लिनिकल ट्रायल है वो अभी शुरू ही हुआ है, इसका डेटा अभी किसी के पास नहीं है। इसलिए कोई भी ये कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कह सकता है कि ये जो डेटा है ये वाकई में कितना कारगर साबित होगा या कारगर साबित नहीं होगा। इसीलिए जब इस कोवैक्सीन के बारे में का, का जो अप्रूवल जब drug control general of India की तरफ से दिया गया तो उसमें जो बातें लिखी गई हैं वो अपने आप में काफी हैरान करने वाली बातें हैं। यह कहा गया है कि इसका इमरजेंसी सिचुएशन में यानी आपातकाल स्थिति में बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड यूज होगा, मतलब बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल होगा और वो भी क्लिनिकल मोड में होगा। यानी एक तरीके से आप कहें कि ये अभी भी ट्रायल के स्टेज पर ही है, यानी क्लिनिकल मोड यानी आप समझिए ट्रायल के स्टेज पर ही है और पब्लिक इंटरेस्ट में दिया जाएगा। और वो भी डॉक्टर गुलेरिया जो एम्स के जो जो डायरेक्टर हैं, उन्होंने कहा है कि ये एक बैकअप के तौर पर होगा, यानी जो असली वैक्सीन है वो कोविशील्ड है, जो जो ऑस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड ने बनाई है वो असली वैक्सीन है कोविशील्ड। और जब अचानक मरीजों की संख्या बहुत बढ़ जाएगी, बहुत इमरजेंसी की जरूरत पड़ेगी, तब इस वै, इस वैक्सीन का इस्तेमाल एक जो है बैकअप के तौर पर किया जाएगा। तो जो जो जिस आधार पे इसको इसको अप्रूवल मिला है वो आधार ही अपने आप में पूरी तरीके से इसको संदेह के घेरे में खड़ा कर देता है कि अगर इसको क्लिनिकल मोड में करना है, अगर इसको रेस्ट्रिक्टिव यूज के तौर पर करना है, अगर बैकअप के तौर पर करना है, तो फिर जल्दबाजी में इस वैक्सीन को अप्रूवल देने की जरूरत क्या है? सबसे बड़ा सवाल तो अपने आप में है। ऐसा तो नहीं कि इस देश में दूसरा कोई वैक्सीन नहीं था, कोविशील्ड वैक्सीन ऑलरेडी आ चुका है, उसको अप्रूवल मिल चुकी है। ब्रिटेन में उसके उसको पूरी तरीके से सही पाया गया है, तो फिर इस वैक्सीन को देने की जल्दबाजी क्यों की गई? 10 दिन, 15 दिन, एक महीने और इंतजार कर लिया गया होता, थर्ड फेज के ट्रायल के डेटा सामने आ जाते तो और अच्छी बात होती। और यही असली कारण है जिसकी वजह से जो तमाम देश के बड़े वैज्ञानिक, मैं नेताओं की बात नहीं कर रहा हूं, जो देश के जाने माने वैज्ञानिक हैं, उन लोगों ने शंका जाहिर की है, हैरानी जताई है, अचरज किया है कि आखिर तीसरे स्टेज के ट्रायल के बिना पे ही इसको अप्रूवल क्यों और कैसे दिया गया है। मैं आपको उनके नाम बता देता हूं। एक डॉक्टर है डॉक्टर गगनदीप कांग, ये वाइस चेयरमैन है coalition for epidemics preparedness innovation की। इनसे जब पूछा गया इस वैक्सीन के बारे में तो उन्होंने कहा है कि I have no clue, उनका मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, मेरे समझ के परे है। I have never seen anything like this. उनका कहना है कि मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा पहले कभी नहीं देखा, इस तरीके का किसी वैक्सीन को अप्रूवल दिया गया। I have never seen anything like this before. फिर उन्होंने कहा या तो आप क्लिनिकल ट्रायल करते हैं या आप क्लिनिकल ट्रायल नहीं करते हैं। आप ये नहीं कहते हैं कि हम अभी क्लिनिकल मोड में चीजें कर रहे हैं। I am confused. ये है डॉक्टर गगनदीप कांग, जो देश की मशहूर वैज्ञानिकों में से हैं और एपिडेमियोलॉजिस्ट हैं। ये इनका इनका कहना है। इसके साथ साथ डॉक्टर अनंत भान है, ये पूर्व अध्यक्ष है इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ बायोएथिक्स का। उनका यह कहना यह है कि जिस तरीके से इस कोवैक्सीन को अप्रूवल दिया गया है, इसमें से किसी को भरोसा नहीं हो रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि अप्रूवल देने के लिए साहित्य लिखा गया हो। उनका कहना है कि अप्रूवल की एक प्रक्रिया होती है, टेक्निकलिटीज होती है, उसके आधार पर आप अप्रूवल देते हैं। आप अप्रूवल देने के लिए साहित्य नहीं लिखते हैं। मतलब इसका मतलब यह है कि आप गोलमोल भाषा में अपनी बात कहने का प्रयास कर रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि दो चीजें महत्वपूर्ण है। एक, जब आप कोई वैक्सीन देते हैं तो सेफ्टी पर ध्यान देते हैं कि वो हंड्रेड परसेंट सेफ है कि नहीं। दूसरा, उसकी एफिकेसी यानी कारगर, कारगर है या कारगर नहीं है। उनका कहना है कि सिर्फ दो ही ऐसे देश हैं जिन्होंने दवा या वैक्सीन की कारगर, कितनी कारगर है इसका बिना ध्यान रखे हुए अप्रूवल दिया है, और वो है रूस और चाइना, और दोनों ही जगह लोकतंत्र नहीं है। यानी डॉक्टर अनंत भान का साफ तौर पर कहना यह है कि जिस तरीके से अप्रूवल दिया गया है वो भरोसे के काबिल नहीं है। एक तीसरे वैज्ञानिक है जिनका नाम है गिरधर बाबू, ये इनका कहना यह है कि आखिर जिस आंकड़ों के आधार पे, जिन कागजात के आधार पे, जिन डेटा के आधार पर अप्रूवल दिया गया है, वो डेटा पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं लाया जाता। यानी अमूमन क्या होता है कि जब कोई चीज, जब कोई दवा या कोई वैक्सीन बनती है तो जो रिसर्च का जो डेटा होता है उस डेटा को पब्लिक डोमेन में या किसी जर्नल में लोगों के सामने रखा जाता है, ताकि अगर कोई आदमी उसको क्वेश्चन करना चाहे या उसको देखना चाहे कि कैसे और किस तरीके से ये दवा कारगर बनी है, बनाई गई है, इसका असर क्या होगा, तो जाके उसको देख सकता है। तो यहां पर जो कोवैक्सीन है, भारत बायोटेक वाली जो जो वैक्सीन है, इसका थर्ड फेज के क्लिनिकल डेटा कहीं किसी के पास उपलब्ध नहीं है और ना ही इसके बारे में कोई जानकारी पब्लिक डोमेन पे है। ये बात वो कहना चाहते हैं। इसी तरीके से डॉक्टर अमर जेसानी है, ये एडिटर हैं Indian journal of medical ethics के। इनका कहना यह है कि I am shocked, it is shocking that Bharat Biotech जो है, जो अभी थर्ड फेज के क्लिनिकल ट्रायल के लिए वॉलंटियर्स का रिक्रूटमेंट कर रही है और इसी बीच में इसको अप्रूवल मिल गया। यानी कहने का मतलब ये कि थर्ड फेज की जो प्रक्रिया है कि आप लोगों को रिक्रूट करते हैं ताकि उनके ऊपर दवा का प्रयोग किया जा सके, आपने वो प्रक्रिया ही पूरा पूरी नहीं की है और इस बीच में आपने जो है ये इसको अप्रूवल दे दिया है। यानी ये बहुत ही शॉकिंग, ऐसा नहीं होता है। मैं बड़ा हैरान हूं इनके कहने का मतलब ये। इसी तरीके से डॉक्टर जे एन राव हैं, वो भी ये विजिटिंग प्रोफेसर हैं स्टैफोर्ड शायर यूनिवर्सिटी के। उनका कहना है कि फेज तीन के क्लिनिकल ट्रायल के नतीजों का इंतजार करना चाहिए अप्रूवल देने के पहले। इन्हीं के साथ साथ जो चीज बहुत स्पष्ट होकर सामने आई है, हाँ, इसी के साथ साथ एक मालिनी आइसोल है जो को कन्वीनर है All India Drug Action Network आइडन की। उन्होंने भी कहा है कि इट इज शॉकिंग, ये बड़े हैरानी की बात यह है कि रेगुलेटर ने कैसे इसको अप्रूवल दे दिया है, जिसका जो सेफ्टी यानी सुरक्षा और कारगर कितनी है इसका डेटा ही उपलब्ध नहीं है। हालांकि जब यह सवाल आईसीएमआर से पूछा गया, Indian Council of Medical Research, जिसकी मदद से बायोटिका ने ये वैक्सीन बनाई है, उनका कहना है कि सारे इसमें किसी को डरने की जरूरत नहीं है और ये अपने आप में पूरी तरीके से सुरक्षित है। तो मैंने आपको बताया कम से कम पांच देश के जाने माने वैज्ञानिकों ने, डॉक्टरों ने यह संदेह जताया है कि ऐसा आपाधापी में कैसे इस वैक्सीन को अप्रूवल मिल गई है। और उनके दो कंसर्न है। पहला कंसर्न यह है कि जो इस इस जो डेटा है वो डेटा उपलब्ध नहीं है, आंकड़े उपलब्ध नहीं है जिनके आधार पर आप कोई भी कमेटी उसका परीक्षण करती है और परीक्षण करने के बाद सवाल जवाब करती है और जब उन डेटा के आधार पर सवाल जवाब से संतुष्ट हो जाती है तभी अप्रूवल अप्रूवल मिलता है। तो ऐसे में उनका कहना यह है कि हम कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कह सकते हैं कि यह दवा इंसानों के लिए सेफ होगी या कारगर साबित होगी, क्योंकि यह बात वैज्ञानिक आधार पर ही हो सकता है, किसी विचारधारा के आधार पर नहीं हो सकता है। लेकिन दिक्कत क्या है कि आज के समय में बजाय किसी वैक्सीन की वैज्ञानिकता पर आ, सवाल खड़े करने के या उसको अप्रूव करने के, विचारधारा के आधार पे लोग या तो इस तरफ हो गए हैं या उस तरफ हो गए हैं, और या तो वो पूरी मजबूती के साथ खड़े हो गए हैं कि दरअसल ये वैक्सीन का जो लोग विरोध कर रहे हैं वो देश के खिलाफ हैं, वो उनको देश से मोहब्बत नहीं है, उसको वो जो है वो भारत के वैज्ञानिकों का अपमान कर रहे हैं। सवाल बहुत सीधा सा है, अगर देश के जाने माने वैज्ञानिक अगर इस भारत बायोटेक की कोवैक्सीन पर सवाल खड़े कर रहे हैं तो ये चिंता का विषय है, और वैज्ञानिक अगर कोई बात कह रहे हैं तो उस पर गौर होना चाहिए, उस पर बहस होनी चाहिए, ना कि उसको यूं ही खारिज कर दिया जाना चाहिए। नमस्कार, धन्यवाद, शुक्रिया।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।